दिमांग में एक ऐलाग तरीके की इमज्जा आ जाती है अब कर दिमांग में दो आप आप की जाती है कि और अदमी नहीं महिलाइं भी होती है और अगर महिलाइं होती है आप जानते हैं, तो ये नहीं जानते होंगे कि कैसे बनते हैं महिला नागा साधू, क्या सच में वो कपड़े नहीं पहनती हैं, क्या खाती हैं, उनकी पूरी, उनकी डेली रूटीन क्या होती हैं, ये सारी बाते आज मैं आपको इस वीडियों बताऊंगे, क्योंकि ये सवाल तो चलिए मैं को आपके सवाल का जवाब देती हुरальной बात करते हैं आज महिलानागावसाधु के बाने आपको बताएं कि नागार सादु के विड्रादरी में कि वहाल आदो ही रह collapse नागावसाधु की संख्या जो है बहुत कम होती है और ये बहुती कम दुरी के सामने आती है कैसे बनते हैं आपको बता दो महिला नागासादू बनने के लिए एक महिला को ये साबित करने के जरद पर दे कि अब उसका सान सारी खुशियों से कोई भी लगाऊ नहीं रहे जो पूरी इश्वर के लिए समर्पित ho चुकी है अगर उनके दिन चर्या के बात करें तो हर दिन सुबे जो है उनकि पुस्नान करना होता उसका शुद्ध होकर मैला नागा सन्यासिनियो की साधना वो शुरू करने होती है इसके बादड को पूरे दिन भगवान का जाप करती है हर सुबह उठकर शिवजी की अराधना करनी होती है और फिर शाम को भगवान दतात्रे की पूजा करनी होती है नागा साथू बनना इतना आसान नहीं होता है नागा सन्यासी बनने के लिए सालों तक कठिन तपस्या करने पड़ती है इनसान को जीते जी अपना पिंडदान करना पड़ता है सिर मुनवाना पड़ता है अपने परिवार से दूर रहना पड़ता है और तब कहीं जाकर कोई महिला नागा साथू बनती है बल्कि वे कपड़े भी पहनती है नागासादू जो है जटाई रखती है माते परतलक लगाती है और शरीर पर राख लपेटी है यानि की बाकी नागासादू की तरह रहती है लेकिन बिना कपड़ों के रहने के बजाए वो गेरुए रंग का एक वस्त्रू भी धारन करती है अजयों जब श्त्रूब भी फोटे लगांगासादू के दर्शन करते हैं आपको बहुत सारे जो है अगर आप देखेंगे तो इंटरेट पर भी लागासादू की फोटो भी बहुत कम हैं तो आपको मैंने आज इस वीरीयों में जानकारी दी कि महिला नागासादू कैसे ब अगर मेरे से मिस हो गई है और आप जानना चाहते हैं तो कॉमेंट सेक्शन में लिख दीजे मैं आपको आने वाली वीडियो के थ्रू महिला नागा साधू के बारे में जरूर जानकारी दोंगी फिलाल यह जरूर बताएगा फीडबैक जरूर शेयर की जागे कि आपको यह ज कर दो